साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। किसी सरकारी कर्मचारी या अधिकारी में भ्रष्टाचार करने का साहस या दुस्साहस तब आता है जब उसको यह यकीन होता है कि ऊपर बैठा हुआ कोई अधिकारी या नेता उसको बचा लेगा, या दूसरे शब्दों में देसी अंदाज में कहें तो इसी को कहा जाता है जब सैया भय कोतवाल तो डर काहे का। पूरे दस्तावेज और साक्ष्यों के साथ आज जिस भ्रष्टाचार की कहानी में लेकर के आया हूं वो न सिर्फ आर्थिक भ्रष्टाचार है बल्कि जाति भ्रष्टाचार भी है। इसी भ्रष्टाचार की वजह से उत्तर प्रदेश में हजारों लाखों छात्रों का भविष्य दांव पर है। कहानी है परीक्षा नियामक प्राधिकारी यानी कि एग्जाम रेगुलेटरी अथॉरिटी जो प्रयागराज में स्थित है, जिसकी जिम्मेदारी है उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षक शिक्षकों की यानी कि सहायक अध्यापकों की भर्ती करना, TET की परीक्षा करवाना, उसका रिजल्ट भी घोषित करना। लेकिन पूरे साक्ष्यों के साथ, तथ्यों के साथ ये बात कह रहा हूं कि वो पूरी तरीके से भ्रष्टाचार का अड्डा बन चुका है। वैसे तो इस कहानी में दर्जनों विलेन हैं, लेकिन विलेन की मुख्य भूमिका में हैं अनिल भूषण चतुर्वेदी, परीक्षा नियामक प्राधिकारी विभाग में सचिव हैं। और दूसरे नंबर पर आते हैं विलेन की भूमिका निभाने वाले MRV data services private limited के डायरेक्टर राम नरेश शर्मा और उनके परिवार के तमाम सारे लोग। यही वो कंपनी है जिसको अनिल भूषण चतुर्वेदी जी की कृपा से TET परीक्षा होने के बाद उसका रिजल्ट बनाने की यानी कि ओएमआर सीट जांचने की जिम्मेदारी दी हुई है। इसके अलावा आंख मूंद करके या किसी लालच में इस भ्रष्टाचार को होते देख रहे तमाम लोग विलेन के सहायक की भूमिका में हैं, जिसमें पहला नाम आता है बेसिक शिक्षा विभाग के मंत्री सतीश द्विवेदी का, दूसरा नाम आता है अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा दीपक कुमार का, तीसरा नाम आता है बेसिक शिक्षा विभाग के डायरेक्टर सर्वेंद्र विक्रम सिंह का। इसके अलावा परीक्षा नियामक प्राधिकारी कैंपस में ही बना हुआ है राज्य शिक्षा संस्थान, जिसके प्रिंसिपल हैं डॉक्टर आशुतोष दुबे। वो खुद और उनकी पत्नी निर्मला पांडेय भी इसमें विलेन की भूमिका में हैं। योगी सरकार के तथाकथित जातिवादी रामराज्य में पिछड़े और दलित वर्ग के छात्रों को किस तरीके से शिक्षक बनने से रोकने के लिए जातिवादी पोस्टिंग की जा रही है, इसका सबसे बड़ा उदाहरण है तो वो है परीक्षा नियामक प्राधिकारी।
याद करिए, अड़सठ हजार पाँच सौ सहायक सहायक अध्यापकों की भर्तियाँ उस समय सचिव हुआ करती थी सुत्ता सिंह, मतलब सीएम की सजाती। आरोप लगे थे कि कॉपियाँ बदल दी गई, कॉपियाँ जलाने की भी खबर सामने आई, गलत नंबर देने की बात आई। ओबीसी एससी वर्ग के तमाम सारे वो छात्र जो सफल थे उनको कम अंक देकर उनकी जगह सवर्ण छात्रों को ज्यादा अंक दे दिए गए थे। मामला बहुत हाईलाइट हुआ था। सुत्ता सिंह को उस मामले में निलंबित कर दिया गया था। जाति भ्रष्टाचार का आलम देखिए, सुत्ता सिंह के निलंबन के बाद जो कमेटी बनाई गई थी इस मामले की जांच के लिए, उसमें सर्व शिक्षा अभियान के निदेशक वेदपति मिश्र और बेसिक शिक्षा विभाग के डायरेक्टर सर्वेंद्र विक्रम सिंह को सदस्य बनाया जाता है। क्या जांच होनी थी, क्या निष्कर्ष निकला, कौन दोषी पाए गए, ये ना पता चलना था और ना पता चल पाएगा। 8 सितंबर 2018 को उनकी जगह मेरठ से बुला करके उस पद पर बैठाल दिए गए थे अनिल भूषण चतुर्वेदी। उनके सजाती पत्रकारों ने उनकी शान में कसीदे गढ़ते हुए कहा कि अनिल भूषण चतुर्वेदी आ गए हैं, अब सब कुछ ठीक ठाक हो जाएगा। उन्हीं की जिम्मेदारी में दो टीईटी हुई, उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों की भर्तियाँ भी हुई। वही भर्तियाँ जिनको लेकर के योगी आदित्यनाथ सरकार की सबसे ज्यादा किरकिरी हुई, उसमें भी ओबीसी एससी के मिलाकर के तकरीबन बाईस हजार छात्रों का नुकसान किया गया। क्या इस भ्रष्टाचार को जाति भ्रष्टाचार नहीं कहेंगे? उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थी लगातार एक साल तक प्रदर्शन करते रहे, सरकार की किरकिरी होती रही, विपक्ष हमला बोलता रहा, लेकिन अनिल भूषण चतुर्वेदी इस पद पर बने रहे। जब इनका कार्यकाल पूरा हो जाता है तो मजबूरन 15 जून 2021 को इनका तबादला करना पड़ता है। तो दूसरे जो अधिकारी खोजे जाते हैं इनकी जगह पर, वो भी इन्हीं के सजाती यानी कि संजय उपाध्याय। उन पर आरोप लगते हैं कि टीईटी का जो पेपर इससे पहले हुआ था वो लीक हो गया था। कहा गया था कि जिस जहाँ से ये प्रश्न पत्र छपे थे उस एजेंसी को ठेका इन्हीं ने दिया था, इसलिए उनको निलंबित कर दिया जाता है। संजय उपाध्याय निलंबित होते हैं तो फिर से दोबारा 1 दिसंबर 2021 को इनको सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी बना दिया जाता है। मतलब योगी सरकार के पूरे कार्यकाल में इन छह महीनों को बीच में छोड़ दिया जाए, जब संजय उपाध्याय आ गए थे वो भी भ्रष्टाचार की भेंट चढ़े, पूरे समय में यही व्यक्ति सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी रहे। तो स्वाभाविक तौर पर इनके कार्यकाल के समय में जिन दागी कंपनियों को कापियाँ जांचने का प्रश्न पत्र छपवाने का ठेका मिला, उसका पहला गुनहगार अगर कोई व्यक्ति है तो उनका आरोप अनिल भूषण चतुर्वेदी पर ही जाता है। चतुर्वेदी जी पिछले कार्यकाल में सितंबर 2018 में सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी बनते हैं और बनने के ही एक दो महीने के भीतर MRV data services private limited, जिसके डायरेक्टर हैं राम नरेश शर्मा, इनको जिम्मेदारी दे देते हैं TET परीक्षा के बाद ओएमआर सीट जांचने की और रिजल्ट तैयार करने की। इन्हीं रामनरेश शर्मा के नेतृत्व में तैयार हुए तमाम सारे रिजल्टों में गड़बड़ियां सामने आ रही हैं। हजारों की संख्या में ओबीसी एससी छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रही है। इस कंपनी के डायरेक्टर्स की लिस्ट देखिए। खुद रामनरेश शर्मा, उनके बेटे पंकज कुमार दीक्षित, उनके दूसरे बेटे प्रकुल शर्मा, उनकी पत्नी कृष्णा देवी, रेणु शर्मा जो उनके बेटे की पत्नी है, यासिका शर्मा जो उनके दूसरे बेटे की पत्नी है। मतलब एक कंपनी बनाई जाती है छह लोगों की, उसमें परिवार के ही छह लोग भर लिए जाते हैं। केवल इतना मामला नहीं है, इस कंपनी पर चार अलग-अलग थाना क्षेत्रों में FIR दर्ज हैं। वो भी किस बात की कि इस कंपनी के लोगों ने उनसे जाकर के कहा कि मेरे पास ओएमआर सीट जांचने का ठेका है, रिजल्ट भी हम ही बनाते हैं और सही बात भी है, तो हम आपको सहायक अध्यापक बनवा सकते हैं। यानी कि नौकरी के नाम पर 6 लाख से लेकर के 10 लाख के आरोप लगे इन चारों FIR में, फर्जीवाड़े के आरोप लगे, भ्रष्टाचार के आरोप लगे, लेकिन मजाल है कि कोई इनका ठेका कैंसिल करवा दे। नेशनल जनमत के पास चारों FIR की प्रति उपलब्ध हैं। 2 अक्टूबर 2020 को FIR दर्ज होती है मुरादाबाद के सिविल लाइंस थाने में। FIR करवाते हैं कपिल कुमार पुत्र हरज्ञान सिंह। आरोप उसी तरीके से नौकरी के नाम पर पैसा लेने के। दूसरी FIR इनके खिलाफ होती है 16 मार्च 2021 को थाना छपरौली जिला बागपत में FIR करवाती हैं प्रियंका आर्य पत्नी प्रशांत शर्मा, उसी तरह के आरोप। तीसरी FIR 5 सितंबर 2021 थाना बालैनी जिला बागपत, अजय कुमार पुत्र सरदार सिंह FIR करवाते हैं। चौथी FIR 26 अक्टूबर 2021 थाना टीला मोड़ जिला गाजियाबाद, राम सिंह पुत्र सुमेर सिंह FIR दर्ज करवाते हैं। आरोप वही, नौकरी लगवाने के नाम पर पैसा ले लेना, फर्जी ऑफर लेटर बंटवा देना। इतना ही नहीं, इस कंपनी के ऊपर यह भी आरोप है कि 4 साल से न टीडीएस जमा किया है और बैलेंस शीट जो दिखाई जा रही है वो भी फर्जी है। इन तमाम सारे आरोपों पर जमानत भी नहीं मिली है। कोर्ट ने जमानत कैंसिल कर दी थी, यानी कि एक तरीके से कोर्ट की नजर में, पुलिस की नजर में फरार हैं। फिर भी तमाम सारे छात्रों का भविष्य दांव पर लगाते हुए एक 420 कंपनी पर, फर्जीवाड़ा करने वाली कंपनी पर भरोसा जता रहे हैं अनिल भूषण चतुर्वेदी। और लगातार शिकायतों के बाद भी इस कंपनी के पास ही ज़िम्मेदारी दे रखी है कि वही कॉपी जांचेगी और छात्रों का भविष्य तय करेगी, किसको सहायक अध्यापक बनना है, किसको बाहर होना है, यही लोग मिलकर के तय करेंगे। अब आते हैं दूसरे सहायक विलेन पर, डॉक्टर आशुतोष दुबे, जो प्राचार्य हैं राज्य शिक्षा संस्थान में। इनके ऊपर आरोप यह है कि इनका और अनिल भूषण चतुर्वेदी का ऑफ़िस एक ही कैंपस के अंदर है और रहते भी दोनों आसपास हैं, तो इससे तो कोई आरोप नहीं हो, हो जाता। आरोप यह है कि मेरे पास जो शिकायत करता है उन्होंने MRV data services private limited का एक बैंक स्टेटमेंट उपलब्ध कराया है। इस उपलब्ध बैंक स्टेटमेंट में एक नाम है निर्मला पांडे। जिन लोगों ने मुझे शिकायत उपलब्ध कराई इस तमाम सारे कागजात, उन शिकायतकर्ताओं का कहना है कि ये निर्मला पांडे जो हैं वो आज इन्हीं आशुतोष दुबे की पत्नी हैं। मैंने इस बात की जांच पड़ताल की तो इतना क्लियर हो गया कि आशुतोष दुबे की पत्नी का नाम निर्मला पांडे है, लेकिन स्टेटमेंट में ये कौन सी निर्मला पांडे हैं ये जांच का विषय हो सकता है। लेकिन मैं सिर्फ इतना बता रहा हूं कि किसी निर्मला पांडे नाम की महिला के नाम पर, जिनको इन आशुतोष दुबे की पत्नी बताया जा रहा है, 9 मई 2019 को इस कंपनी के द्वारा तकरीबन दस लाख पच्चीस हजार उनसठ रुपए दिए जाते हैं। क्यों? इसका जवाब शायद किसी के पास नहीं है। 25 नवंबर 2020 को इन्हीं निर्मला पांडे के अकाउंट में दो लाख सत्तर हजार रुपए एक बार, उसकी थोड़ी देर बाद ही फिर से दो लाख सत्तर हजार रुपए भेजे जाते हैं। ये स्टेटमेंट 1 मार्च 2019 से 1 नवंबर 2019 तक है। इसके बाद भी जो ट्रांजैक्शन हुए होंगे वो अलग हैं। मतलब 6 से 7 करोड़ रुपए का ट्रांजैक्शन हो चुका है इसके हिसाब से, और कहा जा रहा है कि इसमें टैक्स के अलावा टीडीएस और बैलेंस शीट सबके साथ खिलवाड़ किया गया है। अब इस पूरे भ्रष्टाचार को मैं आर्थिक के अलावा जाति भ्रष्टाचार के नजरिए से इसलिए देख रहा हूं क्योंकि वीडियो के शुरुआत में मैंने एक बात कही थी कि जब ऊपर बैठा हुआ कोई व्यक्ति ये साहस देता है कि कोई गड़बड़ी होगी तो मैं तुम्हें बचा लूंगा, तो भ्रष्टाचार करने का दुस्साहस ज्यादा आता है। उदाहरण सामने है राम नरेश शर्मा, जिस समाज से आते हैं उसी समाज से अनिल भूषण चतुर्वेदी आते हैं, और अनिल भूषण चतुर्वेदी जिस समाज से आते हैं उन उनके विभाग के मंत्री सतीश द्विवेदी भी उसी समाज से आते हैं, और आशुतोष दुबे जो सहायक की भूमिका में हैं वो भी इसी समाज से आते हैं, उनकी पत्नी निर्मला पांडे भी इसी समाज से आती हैं। लेकिन इसको आप जातिवाद नहीं कह सकते। अगर ये पांच लोग बैकवर्ड की किसी जाति से होते, पांच यादव हो जाते, पांच कुर्मी होते, पांच मौर्य होते, या एससी की किसी बिरादरी से होते, तब ये जातिवाद कहा जाता।
लेकिन सवर्णों का जातिवाद तो राष्ट्र हित में है। यही योगी जी के रामराज्य की असली संकल्पना है। अब दूसरे डायरेक्शन में सोच के देखिए, सर्वेंद्र विक्रम बहादुर सिंह सितंबर 2021 में रिटायर्ड होते हैं। उनके साथ एक सिन्हा जी डायरेक्टर थे, वो भी रिटायर्ड हुए थे, उनको रिटायर्ड हो जाने दिया। इनका सेवा विस्तार एक साल कर दिया गया, जैसे मानो अधिकारियों को टोटा पड़ा हो। चलिए एक साल विस्तार होता है, इससे ये बात साबित हो जाती है कि कहीं ना कहीं योगी जी के करीबी हैं। और ये योगी जी के ही क्यों, इस विभाग के अपर मुख्य सचिव हैं दीपक कुमार, वो भी योगी जी की जाति से आते हैं। मतलब तीन लोग सजाति। योगी आदित्यनाथ जी को अपनी जाति पर गर्व है, तो अब उनके अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार जो उन्हीं के सजाती हैं, उनको भी अपनी जाति पर गर्व होगा। तो उनसे जो नीचे बैठे हुए हैं डायरेक्टर साहब, स्वाभाविक है कि उनको भी अपनी जाति पर गर्व होगा। तो एक को बचाने वाले मंत्री और दूसरे को बचाने वाले मुख्यमंत्री, तो बिगड़ना कुछ नहीं है। अगर मेरे आरोपों में सच्चाई नहीं है तो वजह बताई जाए सरकार द्वारा कि बार-बार आरोप लगने के बाद भी परीक्षा नियामक प्राधिकरण में सचिव सवर्ण ही क्यों बनाया जा रहा था। सुत्ता सिंह पर आरोप लगे, वो हटाई गई, अनिल भूषण चतुर्वेदी लाए गए, अनिल भूषण चतुर्वेदी हटे, संजय उपाध्याय लाए गए, संजय, संजय उपाध्याय निलंबित हुए, उनके समय में टीटी का पेपर लीक हुआ, तो फिर से अनिल भूषण चतुर्वेदी लाए गए। और जिस कंपनी को ठेका मिला हुआ है कॉपी जांचने का, जिसकी बदौलत उनहत्तर हजार शिक्षक भर्तियों से लेकर के ये जो रिजल्ट आएगा 100% इसमें भी गड़बड़ियां होने की पूरी आशंका है। इन सब के बावजूद क्या वजह है कि वो बना रहता है, कॉपियां जांचता रहता है। अगर पिछड़े और दलित वर्ग का कोई अधिकारी या कोई कंपनी इस तरीके से कर रही होती तो एक बार में ही उसके ऊपर FIR भी दर्ज होती, वो जेल में भी चला जाता, उसकी रिकवरी भी हो, हो जाती और बाबा का जातिवादी बुलडोजर भी उसके घर की तरफ दौड़ चुका होता। इन सब के बावजूद नेशनल जनमत ये मांग करता है कि इस पूरे मामले की पड़ताल की जाए और जब तक राम नरेश शर्मा की पड़ताल चल रही है तब तक इन, इनसे छात्रों का भविष्य बर्बाद करने का अधिकार छीन लिया जाए। मतलब जो टीईटी आल में संपन्न हुआ है उसकी कॉपियां इनसे चेक ना करवाई जाएं, उसका रिजल्ट इन जैसे लोगों से जिनके ऊपर चार चार FIR दर्ज हैं भ्रष्टाचार की, गड़बड़ी की, नौकरी नाम के, के नाम पर पैसा लेने की। तथ्यों के साथ पूरा मामला आपके सामने रख दिया। निर्णय आपको करना है कि कौन ज्यादा जातिवादी है, किसका जातिवाद आपके लिए ज्यादा खतरनाक है। देखते रहिए नेशनल जनमत, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।